नमस्ते प्यारे बच्चो स्वागते आपका रामरूप सर्मा चैनल पर और मैं हूँ रामरूप सर्मा बच्चो एंटी एन ने फिर आपके लिए एक फैसलिटी प्रोवाइट कर दिये आपको पता होगा 18 तारिक से 25 तारिक रजिस्टेशन दोवारा से रियोपन हो गए और मै अपनी कैलकुलेशन फिर आपके लिए लेके आया हूँ क्योंकि सेशन बन में अगर आपको बैठना है कोई टार्गेट अगर आपको बनाना है तो आपको ये सारे आंकले जानने जरूरी होंगे कि नमबर आउप रजिस्टेशन कितने होंगे आप कितने होंगे है ना और उ इस तो टार्गेट को आप कैसा पूरा करेंगे वो मैं आपको आप बताने वाना हूँ ठीक है तो देखें आप सभी के सभी बच्चे मेरे साथ अनकेडमी पर जुड़ें और अनकेडमी पर एक टेस्ट स्रीज चली हूँ ये बच्चो इसे बहुत ज्यान से देख लें और ये टेस्ट स्रीज है आई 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 टी जे एई सोपर थर्टी टेस्ट स्रीज बिलकुल भी अपने मन में आप घबराईए मत के भई अनकेडमी पर हम कैसे जुड़ेंगे कहां से पैसे लाएंगे बिलकुल हंड्रेट परसेंट बच्चो ये फिरी है केवल क्लास फिरी नहीं ह केवल टेस्ट फिरी नहीं है आपका आना भी हंडेट परसेंट फिरी है यानि कि अनकेडमी कभी भी किसी भी टेस्ट के लिए किसी भी एक्जाम के लिए कोई चार्ज नहीं करती है ये जो पार्टिसिपेट इन ओल इंडिया लेवल लाइव टेस्ट में आप पार्टिसिप के लिए हैना उल्टा आपके लिए गिफ्ट मिलेंगे क्योंकि अनकेड में चाहती है बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें हमारे साथ जुड़ें और इसका जो प्राइजिज है वो पचास हजार रुपे तक का भी प्राइजिज है अब मैं आपको बताता हूं कि ये और वो 15 कोशन आपके 30 मिनट में पूरे हो जाएंगे आप मेरे कोड के साथ इस टैस्ट्रीज में एंटर कर सकते हैं बिल्कुल फिर एंटर कर सकते हैं तो आप मेरे कोड मेरा कोड है र-a-m-r-o-p-1-0 इस कोड का यूज करके आप इस टैस्ट्रीज में पार्टिपेट जर पतनी है ये दोर सुपर 30 टैस्ट सीरीज है इसके बारे मैं मैं आपको थोड़ा सा और बता दूँ पहली बात तो आपकी तैयारी चैप्टर वाइज होगी चैप्टर वाइज तैयारी करना ही बहुत जरूरी है बच्चो मौक टैस्ट आप तब दें जब आपकी चैप्टर वो एजुकेटर जिनोंने 1 से 100 तक कितने ही बारी है ना जेई में बच्चे रैंक लेका हैं जिनके पढ़ाय हुए तो डेली प्रक्टिस टैस्ट यहां पर आपके लिए जेई की प्रप्रेशन के लिए है टॉपिक वाइज बैस्ट क्वेस्ट यहां पर फुल सलेवस के नाम को 6 वजे यानि कि आप यह कह सकते हैं 18-800 में और इसमें आप पार्टिसिपेट जरूर करिएगा हर एक दिन 6 वजे आपका यह एक्जाम होगा टैसरीज में 30 मिनट का क्वेस्ट पेपर आपके लिए होगा 15 क्वेस्ट आपके होंगे यहां पर आप अपनी स्पीड को भ अभी का और आप सभी बच्चे भी इस टैसरीज में बिलकुल 100% जुड़ें चलिए हम मैं आपको टोटल आपके लिए observation बताऊँगा उससे पहले आप यह जरूर जान ले वैसे मुझे इस बात को बताने की साइद जरूरत में होगी कि best online platform education के मामले में इंडिया का अगर आप चाहते हैं या आपके भाई वहन है या कुछ बच्चे आपके साथ जुड़ना चाहते हैं तो वो plus subscription भी ले सकते हैं और आपके लिए बहुत सारी facilities यहाँ पर मिल जाएंगी है ना आपके चैप्टर वाइस जो टैस्ट भी होंगे चैप्टर वाइस टैस्ट ही नहीं आपके बहुत composite course भी आपके यहाँ पर कराए जाएंगे और आप subscription जब लेंगे तो आप मेरा code यूज जरूर कर लेंगे और मेरा code वो यह बच्चो जो मैंने पहले बताया था REM, RWP, 10 और आपका जो course का cost होगा उसमें आपको 10% discount मिल जाएगा इसका link भी यानि कि हर कोई link आपको description में मिल जाएगा चलिए अपने topic की तरफ बात करते बच्चो कि जब हमारा registration 31 March को end हुआ था है न तो वो registration जो है बच्चो और 31 March के बाद में कुछ दिन आपको और मिल गेते पांस दिन और मिल गेते तो वो 8.8 लाक बच्चे रजिस्टर हो चुके थे उस time तक ठीक है न expected registration जो है 18 और 25 अप्रेल को ये registration बच्चे करीब 20,000 और हो सकते हैं हाला कि मैं कम बोल रहा हूं हो भी सकता है 30,000 भी हो हाला कि बहुत कम बच्चे रह गएं कुछी बच्चे रह गएं और वो भी साथ वो बच्चे रह गएं जो doubtful थे करें या ना करें second session में करेंगे हैना पहले board से ही निवट ले तो अब उन सभी बच्चों के लिए chance है क्योंकर दो महिने का time बढ़न गया है और आप मेरे साथ जुड़ेंगे academy के साथ जुड़ेंगे हमारी test series में जुड़ेंगे मेरी classes में जुड़ेंगे तो आपको first session के लिए भी 100% तयार किये जाएगा यानिकि आप ये देख सकते हैं कि अब ये 8 दिन मिलने के बाद में आपके जो total registration है वो करीब 9 लाक हो सकते हैं और अगर 20,000 बच्चे एपियर नहीं भी हुए तो 8.8 लाक या 8.7 लाक जो बच्चे हैं वो पहले session में जो session जून में आपका start होना है और जिसका date है 21 जून से लेके 30 जून तक वहाँ पर 8.7 लाक बच्चे एपियर हो सकते हैं बच्चों ये सभी आंकड़ा आपको लगाना बहुत जरूरी होगा क्योंकि competition जो है उसको हर एक एंगल से 360 degree एंगल से आपको देखना होगा हना पहले session जो है मैंने आपको बताई दिया marks के बारे में मैं आ आपको बता जिता हूं थोड़ा सा idea कभी-कभी बच्चों को बहुत बड़ा confusion होता है कि आपके अगर 102 marks आ जाते हैं तो आप 95 परसेंटाइल तक ला सकते हैं और अगर 96 परसेंटाइल आपको लानी है यानकी 112 marks और 112 marks का मैं आपको बच्चे थोड़ा सा आंकड़ा बरता जि यानि कि 28 questions टोटल करने पर आपकी 96 परसेंटाइल आ सकती है और अगर कुछ प्लस और माइनस होंगे तो यानि कि 30 questions यानि कि अगर 10, 10, 10 questions भी अगर आप कर पाएं मैं आपको कुछ chapter बताऊंगा जिन मेंसे आप जरूर questions निकाल सकते हैं बस आपको मेरे साथ जोड़ना है ठी 97 परसेंटाइल 124 पर आ सकती है 98 परसेंटाइल 144 पर आ सकती है और 99 जो परसेंटाइल है बच्चे वो आपकी 172 पर आ सकती है ठीक है तो ये आपको मैं बता दूँ के इन questions को आप बड़े आराम से इतने question देखे 30 question है आपके कोई ना कोई एक subject आपका बहुत strong हो सकता है तो 15 question निकाल सकते है और बचे हुए जो दो subject है उनमें total करके भी अगर 15 question निकालते है तो आपकी जो परसेंटाइल है वो बहुत अच्छी बन सकती है आपको अपना college मिल सकता है ब्रांच के लिए थोड़ा सा आपको sacrifice करना पड़ सकता है ठीक है न तो marks for 90 percentile वो 80 marks ही काभी है य यानि कि अगर आप mechanical लेना चाहते है या फिर थोड़ा सा below branch लेना चाहते है तो आपको अच्छा college भी यहां पर मिल सकता है चलिए अब मैं आपको बता दूँ कि इसका और जो details जानना है आपको हर strategy आपको अगर जाननी है time table अगर आपको जानना है तो आपको मुझे कहीं भी जाकर कहीं भी आकर कहीं भी पढ़कर अपने घर वापस आजाते हैं अपने बैड़ पर आजाते हैं खापी के बिलको तयार हो जाते हैं क्योंकि भई देखो सफर में धूप तो लगेगी ही अगर चल सको तो चलो यानि कि अब आपको तपस्यातों करनी ही तो मेरी क्लास में आपको रात को 9 वजे और रात को 11 वजे आपको आना होगा और लिंक आपके सभी डिस्क्रिप्शन में दिये हुए हैं तो मैं आपका इंज़ार करूँगा थैंक्यू सो